स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आज दिनांक है 6 अप्रैल 2024। दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन की जो नई सेकंड एंट्री है उसके बाहर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नई सेकंड एंट्री को किस प्रकार से डिज़ाइन करके बनाया जा रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, इस वक्त बज रहे हैं नौ और आप सभी को यहाँ पर जो हमारे लेबर भाई लोग हैं वो सेकंड एंट्री के ऊपर कार्य करते हुए नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन से अमृत भारत कार्य योजना की फुल अपडेट देंगे। तो आप लोग आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और प्यारा सा कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को आज का ये video Daliganj junction railway station से कैसा लगा। सामने जो आप सभी को ये छोटी सी रोड आती हुई दिखाई दे रही है, ये डालीगंज क्रॉसिंग से आती है सीतापुर की दिशा से, जो सीतापुर की रोड है उस तरफ से। यहाँ पर देख सकते हैं कार्य ही कार्य चलता हुआ आप सभी को नज़र आ रहा होगा। और डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन की जो सेकंड एंट्री है उसके बाहर इस प्रकार के कुछ पत्थर रखे हुए हैं। दोस्तों, आज की अपडेट के साथ साथ डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन से कौन-कौन सी नई ट्रेनें चल सकती हैं उसके बारे में भी हमने जानकारी दी है, तो आप लोग आज के इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए दोस्तों, चलते हैं डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर वन पर और वहाँ क्या कुछ कार्य हो रहा है, क्या कुछ कार्य हो गया है, उसका छोटा सा व्यू आप सभी को दिखाते हैं। फ़िलहाल यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारे मज़दूर भाई लोग हैं वो कार्य करते हुए नज़र आ रहे होंगे। और डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के बाहर जगह काफ़ी मात्रा में यहाँ पर पड़ी हुई है, देख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए चलते हैं अंदर। दोस्तों, डालीगंज जंक्शन की जो नई सेकंड एंट्री है इसका जो रास्ता है सामने देख सकते हैं बंद कर दिया गया है, तो हम लोगों को इस तरफ से चलना पड़ेगा घूम करके। यहाँ पर निर्माण कार्य किया जा रहा है तो इसलिए रास्ता बंद कर दिया गया है। जगह देख सकते हैं काफ़ी मात्रा में यहाँ जगह आप सभी को पड़ी हुई नज़र आ रही होगी। दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी सारी हमने जो जानकारियाँ हैं वो आज के इस वीडियो में दी हैं।
यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारे भाई लोग हैं वो कार्य करने में लगे हुए हैं और आप लोग मान के चल सकते हैं डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन की जो पूरा नई बिल्डिंग है सेकेंड एंट्री, यानी कि जो नया भवन ये वाला है, इसमें अभी चार से पाँच महीने आसानी से लग जाएंगे। तो चलिए चल तो हमको दूसरे रास्ते से जाना पड़ रहा है और हमको ये लग रहा है कि यहाँ पर भी जो रास्ता है वो बंद कर दिया गया है। देख सकते हैं जगह आप सभी को काफ़ी मात्रा में यहाँ पर नज़र आ रही होगी। चढ़ करके प्लेटफॉर्म नंबर एक पर चलना पड़ेगा हमको। ये देख सकते हैं इस तरफ से प्लेटफॉर्म नंबर वन पर जाना पड़ेगा। सामने दोस्तों हो जाएगी डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन की दिशा। तस्वीर धीरे धीरे डालीगंज जंक्शन रेलवे। सामने दोस्तों लखनऊ सिटी और लखनऊ जंक्शन रेलवे स्टेशन की जो दिशा है वो आप सभी को यहाँ पर दिखाई दे रही होगी। इस वक्त दोस्तों हम आ चुके हैं डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या वन पर। यहाँ पर देख सकते हैं जो डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन की तस्वीर है वो धीरे धीरे बदलती हुई आप सभी को नज़र आ रही होगी। डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या वन का जो शेल्टर है इस पर कई जगहों पर जो टीन सेट डालने का कार्य है वो अभी बाकी है, तो इसको भी जल्द से जल्द यहाँ पर पूरा कर लिया जाएगा। सामने डिजिटल वॉक आप सभी को लगी हुई नज़र आ रही होगी। कई सारी और भी डिजिटल वॉक जो हैं वो यहाँ पर लगाई जाएंगी, जिसके लिए कार्य किया जा रहा है। और ये दिशा हो जाएगी गोरखपुर और सीतापुर जंक्शन रेलवे स्टेशन की। सामने देख सकते हैं आप सभी को कई जगहों पर जो टीन सेट डालने का कार्य है वो यहाँ पर बाकी है, तो इसको भी जल्द से जल्द डाल दिया जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ से कोई पैसेंजर ट्रेन नहीं है, तो आप सभी को सन्नाटा नज़र आ रहा होगा। और देख सकते हैं काफ़ी बड़ा शेल्टर यहाँ पर डाला गया है और आरपीएफ सर भी सामने आप सभी को नज़र आ रहे होंगे। चलिए दोस्तों चलते हैं डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या चार पर और वहाँ पर क्या कार्य चल रहा है वो हम आप सभी को आज के इस वीडियो में दिखाते हैं। और दोस्तों डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन पर पानी पीने की जो व्यवस्था है वो कुछ इस प्रकार से की जा रही है।
तो हम आ चुके हैं डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के फुट ओवर ब्रिज के ऊपर। यहाँ से व्यू देख सकते हैं मेडिकल कॉलेज का किस प्रकार से आप सभी को नज़र आ रहा होगा। काफ़ी ब्यूटीफुल व्यू देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, आज के इस अपडेट में हम आप सभी को एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ भी देंगे। वो गुड न्यूज़ आप सभी के लिए क्या है, मैं आप सभी को दोस्तों बता दूँ। मुरादाबाद मंडल के अंदर दोस्तों, बरेली से रोजा और मुरादाबाद से बरेली के बीच में जो आईसीएफ रैक के साथ मेमो पैसेंजर ट्रेनें चलती हैं, इन पैसेंजर ट्रेनों को 8 अप्रैल 2024 से मेमो रैक में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सही सुना आपने। इसकी जो कटिंग है वो मैंने वीडियो के लास्ट में लगा दी है, आप लोग वहाँ पर जा कर के पढ़ लीजिएगा। और जितनी भी आईसीएफ रैक के साथ ट्रेनें चलती हैं, इनको धीरे-धीरे करके मेमो रैक में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, जिसके लिए तैयारियाँ जो है वो रेलवे कर रहा है। फ़िलहाल दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के फुट ओवर ब्रिज के ऊपर। चलिए चलते हैं प्लेटफॉर्म नंबर चार पर, वहाँ पर क्या कुछ कार्य चल रहा है उसकी अपडेट आप सभी को आज के इस वीडियो में दिखाते हैं। दोस्तों, यहाँ से आप लोग देखिए कितना सारा जो मटेरियल है वो डालीगंज जंक्शन के प्लेटफॉर्म संख्या चार पर डंप हुआ आप सभी को यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। दोस्तों, फुट ओवर ब्रिज बनाने का जो कार्य है वो भी यहाँ पर किया जा रहा है। नए सिरे से सारा जो निर्माण कार्य है वो यहाँ पर किया जा रहा है। इस तरफ से भी दोस्तों देख सकते हैं। दोस्तों, जो डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन की नई सेकंड एंट्री है उसके बाहर भी काफ़ी ज़्यादा जगह पड़ी हुई है और जो ये पुरानी वाली बिल्डिंग है इसके बाहर भी काफ़ी ज़्यादा जगह पड़ी हुई है। फ़िलहाल यहाँ पर जो स्टैंड है वो संचालित किया जा रहा है। अभी नई सेकंड एंट्री के बाहर जो स्टैंड है वो अभी नहीं बनाया गया है। तो चलिए चलते हैं फुट ओवर ब्रिज के नीचे चार नंबर प्लेटफॉर्म पर और वहाँ से आप सभी को दिखाते हैं अपडेट। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा और आप सभी को मज़ा भी आज के इस वीडियो में आएगा, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से जो फुट ओवर ब्रिज है वो डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन पर बनाया जा रहा है। ये सामने हो जाएगा डालीगंज जंक्शन का स्टैंड और यहाँ पर जो कार्य है अमृत भारत योजना के अंतर्गत वो किया जा रहा है। देख सकते हैं जो हमारे मजदूर भाई लोग हैं वो आप सभी को यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे।
कार्य ही कार्य यहाँ पर चलता हुआ आप सभी को दिखाई दे रहा होगा। देख सकते हैं कितना सारा जो मटेरियल है वो डंप हुआ आप सभी को यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। और ये डालीगंज जंक्शन की पुरानी वाली जो बिल्डिंग है इसको तोड़ करके नए सिरे से बनाया जा रहा है। भैया लोग काम करने में लगे हुए हैं, देख सकते हैं काफ़ी रफ्तार के साथ जो कार्य है वो यहाँ पर किया जा रहा है। यहाँ पर जो ग्रेनाइट के पत्थर हैं वो लगाए जाएंगे। पहले दोस्तों टिकट इस वाली बिल्डिंग में मिला करते थे जो ये प्लेटफॉर्म नंबर चार पे बनी हुई है। अब नए भवन में टिकट मिलने लगे हैं, यानी कि नई सेकंड एंट्री जो बनाई गई है डालीगंज जंक्शन की, वहाँ पर मिलने लगे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जो ग्रेनाइट के पत्थर हैं इसको किस प्रकार से धुला जा रहा है। पहले दोस्तों यहाँ पर जो टिकट हैं वो मिलते थे। ग्रेनाइट के पत्थर को देख सकते हैं दोस्तों किस प्रकार से यहाँ पर धुला जा रहा है। आने वाले चार से पाँच महीनों के अंदर जो डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन की तस्वीर है ये आप सभी को बदलती हुई नज़र आएगी। दोस्तों डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन से कई सारी नई ट्रेनों का जो संचालन है सुनने में आ रहा है वो भी यहाँ से किया जाएगा। सामने आप सभी को जो स्टाफ क्वार्टर हैं वो नज़र आ रहे होंगे डालीगंज जंक्शन के। और बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो लोको पायलट्स हैं उनके रहने की व्यवस्था की जाएगी। आपको जैसा कि मालूम होगा दोस्तों, पीलीभीत जुड़ चुका है और बहुत जल्द ट्रेन संचालन को लेकर के डेट आने वाली है। और कई सारे लोगों का मानना है कि डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन से पीलीभीत के लिए पैसेंजर ट्रेनें, एक्सप्रेस ट्रेनें और कई जगहों के लिए एक्सप्रेस ट्रेनें डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन के लिए चलाई जाएंगी। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कौन-कौन सी नई ट्रेनें डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन से चल सकती हैं? आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। फ़िलहाल ये सुबह सुबह का नज़ारा मैं आप सभी को डालीगंज जंक्शन से दिखा रहा हूँ। यहाँ पर अभी जो इसकी छत है वो पड़ना बाकी है, देख सकते हैं। दोस्तों कई सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि भैया डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन से अपडेट दीजिए, तो मैंने सोचा आप सभी को आज अपडेट दे देते हैं। देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा जो जगह है वो डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन पर नज़र आ रही होगी। यहाँ पर भी एक शेल्टर डाला जा रहा है प्लेटफॉर्म नंबर वन पर सीतापुर की दिशा में, और ये भी एक शेल्टर है चार नंबर प्लेटफॉर्म पर। पहले दोस्तों डालीगंज जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर चार से नकहा जंगल पैसेंजर ट्रेन चला करती थी। जब से कोरोना काल आया तब से नकहा जंगल पैसेंजर को बंद कर दिया गया।
देख सकते हैं दोस्तों। और जो डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन का फुट ओवर ब्रिज है, सीतापुर की दिशा में जो नया बनाया जा रहा है, इसका निर्माण कार्य दोस्तों कई सालों से चल रहा है, मगर अभी तक ये फुट ओवर ब्रिज कंप्लीट नहीं हो पाया। देख सकते हैं दोस्तों, इसका कार्य अभी अधूरा है, गडर रखना भी बाकी है। गडर तो दोस्तों आ गए हैं, गडर रखे हुए भी आप सभी को प्लेटफॉर्म पे नज़र आ रहे होंगे, दो और तीन नंबर प्लेटफॉर्म पे। इनको कब रखा जाएगा इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। जब भी यहाँ पर गडर रख लिए जाएंगे, फुट ओवर ब्रिज का कार्य कंप्लीट हो जाएगा, तो वो भी हम आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। फ़िलहाल इस तरफ की जो फुट ओवर ब्रिज की रैंप है उसको बना दिया गया है और जो प्लेटफॉर्म नंबर एक की रैंप है इसको अभी नहीं बनाया गया है, तो इसमें अभी समय लगेगा। देख सकते हैं गडर आप सभी को रखे हुए दिखा दिखाई दे रहे होंगे डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन पर। और सामने स्टाफ क्वार्टर आप सभी को नज़र आ रहे होंगे। इसी में जो लोको पायलट्स हैं वो रुका करेंगे। ये थी एक दोस्तों छोटी सी अपडेट डालीगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन से। उम्मीद है आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी।